नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, तिब्बत की जो पार्लियामेंट इन एग्जाइल है ये 2021 के जनवरी में इलेक्शंस के लिए जाने वाली है। ऐसा कहना चाहिए कि इलेक्शंस का पहला चरण असल में 2021 जनवरी में होगा और दूसरा चरण जो है वो अप्रैल 2021 में रखा गया है। नाउ इस पर्टिकुलर वीडियो में हम आपके साथ तिब्बत की जो ये पार्लियामेंट इन एग्जाइल है इसके बारे में कई सारी इंटरेस्टिंग चीजों की चर्चा करेंगे कि ये कहां पे लोकेटेड है, किस तरीके से इलेक्शंस होती हैं, कहां-कहां से सदस्य चुने जाते हैं, जो वोटर्स होते हैं वो किस तरीके से वोट करते हैं, कई सारी चीजें आपको जानने को मिलेंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं from the Google Play Store और इस ऐप पे आपकी यूपीएससी की तैयारी को आसान करने के लिए हमने कई सारे कोर्सेज लॉन्च किए हैं, जिसमें एक खास कोर्स है पास्ट ईयर Prelims डिस्कशन का, जिसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है। इस कोर्स को जरूर बाय कीजिएगा, इसको मात्र 12 से 13 दिन में खत्म कर सकते हैं आप और कई सारे एस्पिरेंट्स को ऑलरेडी हेल्प कर चुका है ये। राइट, सो तिब्बत की जो पार्लियामेंट इन एग्जाइल है इसके बारे में हम बात करते हैं। इसका दूसरा नाम भी है, इसको कहा जाता है सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, सो कुल मिला के जो तिब्बत का कंप्लीट शासन है हम कह सकते हैं वो यहाँ पे तिब्बतियन पार्लियामेंट इन एग्जाइल चलाती है एंड इसको सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन भी कहा जाता है। किस आधार पे यहाँ पे शासन होता है? ये होता है on the basis of a constitution, और ये कॉन्स्टिट्यूशन इनके जो दलाई लामा है उन्होंने इस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए कमेटी रखी थी, एक ड्राफ्टिंग कमेटी थी जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया, जिस कॉन्स्टिट्यूशन का नाम है the charter of the Tibetans in exile, जिसके आधार पे ये कंप्लीट सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पे काम करती है। ये लोकेटेड कहाँ पे है? ये बिल्डिंग जो आप देख सकते हैं ये वाली बिल्डिंग है बेसिकली जो तिब्बतियन पार्लियामेंट इन एग्जाइल की है, और ये लोकेटेड है इंडिया के हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। कांगड़ा में exactly to be very precise Dharamshala करके एक फेमस टूरिस्ट टाउन भी है और यहां पे लोकेटेड है आपका तिब्बतियन का जो पार्लियामेंट इन एग्जाइल है, इसका मुख्यालय एग्जैक्टली यहां पे लोकेटेड है। नाउ सबसे पहली चीज जो हम यहां पे डिस्कस करना चाहते हैं वो ये है कि क्या तिब्बतियन पार्लियामेंट इन एग्जाइल को कोई भी कंट्री ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करती है या नहीं करती है। बिकॉज तिब्बत आपको मालूम होगा ये चाइना का एक ऑटोनॉमस रीजन का हिस्सा है। क्या तिब्बत पार्लियामेंट इन एग्जाइल को कोई कंट्री एक्सक्लूसिव रिकॉग्नाइज करती है? तो इसका जवाब है नहीं, कोई कंट्री इसको विशेष तौर से रिकॉग्नाइज नहीं करती है। इवन भारत जिसने कि इसको पनाह दी हुई है, जहां पे कंप्लीट ये पार्लियामेंट इन एग्जाइल फंक्शन करती है, वो भी इस Tibetan parliament in exile को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज नहीं करती है। हाँ, लेकिन एट द सेम टाइम ऐसा जरूर है कि कई सारी कंट्रीज ऐसी हैं विच इंक्लूड यूएसए और कई सारे यूरोपियन देश भी ऐसे हैं जो कि तिब्बतियन पार्लियामेंट के सिक्योंग यानी कि जो इनके प्रेसिडेंट हैं उनके साथ डायरेक्टली डील करते हैं, और कई सारे और ऐसे फोरम्स भी हैं, कई सारे ऐसे मंच भी हैं जहां पे इनको इनवाइट किया जाता है। और in fact even though India इनको रिकॉग्नाइज नहीं करती है, लेकिन इंडिया ने यहाँ के सिक्योंग यानी कि यहाँ के प्रेसिडेंट को इनको इनवाइट किया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपनी ओथ टेकिंग सेरेमनी में, जब उन्होंने पहली बार प्राइम मिनिस्टर बनने की यहाँ पे शपथ ली थी मई 2014 में। आप देख सकते हैं ये वाली news cutting, Tibetan leaders at Modi's swearing in ceremony irks China. So ये 2014 की न्यूज़ है जो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। जो इसके करंट सिक्योंग या फिर प्रेसिडेंट हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं राइट साइड में जो इमेज है, इनका नाम है लोबसांग सांगे। ये एक इंडियन अमेरिकन तिब्बतियन लीडर हैं, ठीक है। इनका जन्म दार्जिलिंग में हुआ था, लेकिन इन्होंने अपनी काफी पढ़ाई अमेरिका से की और आज की डेट में ये इंडिया में रह के तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन को संभाल रहे हैं। Now coming back to the Tibetan parliament, जो तिब्बतियन पार्लियामेंट है इसमें कौन-कौन होता है? I will talk about Sikyong once again कि ये स्ट्रक्चर में किस तरीके से बैठते हैं। नाउ सबसे पहले जो तिब्बत की एडमिनिस्ट्रेशन है इसमें आपको दो चीजें समझनी होंगी। जैसे भारत में तीन चीजें आती हैं, एक आता है पार्लियामेंट, एक आता है एग्जीक्यूटिव और एक आता है जुडिशरी। सिमिलरली तिब्बत में एक है पार्लियामेंट और एक है एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी भी है, लेकिन हमारा जो यहाँ पे मकसद है बात करने का वो पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव का है, बिकॉज यहाँ पे हम इलेक्शंस की बात करने वाले हैं। सो तिब्बतियन जो पार्लियामेंट है इसमें कौन-कौन आता है? जैसे इंडियन पार्लियामेंट में लोकसभा में स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर हैं, वैसे ही तिब्बतियन की पार्लियामेंट में एक स्पीकर है और एक डेप्यूटी स्पीकर हैं जो कि तिब्बतियन पार्लियामेंट को हेड करते हैं। इसके अलावा जो तिब्बतियन पार्लियामेंट है इसमें 45 मेंबर्स हैं और इसमें जो 45 मेंबर्स हैं ये कुछ इस तरीके से आते हैं। जो 10 प्रतिनिधि आते हैं ये आते हैं ट्रेडिशनल प्रोविंसेस ऑफ तिब्बत यानी कि युसांग, धोतोए एंड धोमोए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दो लोग आते हैं from 4 schools of Tibetan Buddhism, यानी कि हर तिब्बतियन बुद्धिज्म के स्कूल से दो-दो लोग चुने जाते हैं और दो लोग आते हैं from the pre Buddhist Bon religion, so 10 लोग आपके ये हो गए। उसके बाद 2 represent, representing each of the Tibetan communities in North America and Europe and 1 from Australasia and Asia excluding India, Nepal and Bhutan. So basically जहां जहां पर भी पहले दो तो आपको समझ आ गए होंगे कि नंबर 1 और नंबर 2 जो है ये किस तरीके से हैं, और जो नंबर 3 और नंबर 4 है जहां जहां पर भी दुनिया में तिब्बतियन कम्युनिटीज रहती हैं उनको रिप्रेजेंट करने के लिए उन्होंने अपनी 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 पार्लियामेंट में कुछ ना कुछ इंसान को यहाँ पे रखा हुआ है। This is the structure of the Tibetan parliament, ठीक है। इसके बाद एज आई वाज टॉकिंग कि हम बात करेंगे एग्जीक्यूटिव की। सो जिस तरीके से भारत में मंत्रिमंडल होता है जो कि एग्जीक्यूटिव को हेड करता है, ठीक है, और उस मंत्रिमंडल को हेड करने वाले होते हैं प्राइम मिनिस्टर, वैसे ही तिब्बत में क्या होता है, तिब्बत में जो कैबिनेट है यानी कि मंत्रिमंडल है इसको कहा जाता है कशग।
और ये जो कशग है ये सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन की हाईएस्ट एग्जीक्यूटिव ऑफिस है और इसमें सात मेंबर होते हैं। सो जैसे कि भारत में कई सारे मंत्री होते हैं, उसी तरीके से जो तिब्बत में ये फिक्स किया गया है कि कशग में कुल मिला के सात सदस्य होंगे, सात से ज्यादा सदस्य नहीं होंगे। और ये जो कशग है this is headed by the Sikyong, जिसको हमने कहा प्रेसिडेंट। सो ये फर्क है कि तिब्बत में प्राइम मिनिस्टर नहीं है लेकिन सिक्योंग है जो कि असल में प्रेसिडेंट माने जाते हैं। Therefore he is the executive political leader जिनको कि डायरेक्टली चुना जाता है by the exiled Tibetan population. जो तिब्बत की आबादी है वही इनको चूज करती है जो कि एग्जाइल में रह रही है। इसके बाद once the Sikyong is chosen, इसके बाद सिक्योंग आगे जाके नॉमिनेट करते हैं अपने सेवन मिनिस्टर्स को जिनको कहा जाता है कैलॉन्स। सो कशग आपके कैबिनेट का नाम है और कैलॉन्स यहाँ पे मंत्रियों को कहा जाता है, ठीक है। और ये कशग की जो टर्म है, जैसे भारत में पांच साल की होती है वैसे ही यहाँ पर भी कैबिनेट की टर्म पांच साल की होती है। So this is the parliament and the executive जो कि आपको तिब्बत में देखने को मिलती है। नाउ अब क्या हो रहा है कि 2021 की इलेक्शंस शुरू होने वाली हैं और 2021 की इलेक्शंस के लिए ऑलरेडी काफी सारी तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। 2021 की जो इलेक्शंस हैं they will be held to elect the president, यानी कि सिक्योंग को इलेक्ट किया जाएगा और 45 मेंबर्स ऑफ द TPIE को इलेक्ट किया जाएगा। सो यहाँ पे जो आपके ये वाले सदस्य थे इनको भी चुना जाएगा और उसके बाद जो सिक्योंग है इनको भी चुना जाएगा। सिक्योंग आगे जाके अपने अपने मंत्रियों को चुन सकते हैं, राइट। इन सभी की इलेक्शंस इस पर्टिकुलर इलेक्शन में होने वाली है। इसका रिजल्ट जो है वो लगभग अनाउंस किया जाएगा अराउंड मई 2021 में और इसका पहला राउंड होगा जनवरी में और दूसरा राउंड होगा अप्रैल में, जिसकी हम आगे जाके चर्चा करेंगे। नाउ यहाँ पे कौन-कौन यहाँ पे वोट करता है, देखिए जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया कि तिब्बतियंस जो हैं वो दुनिया में कई जगह पे रह रहे हैं and they are basically living in exile, ठीक है। दुनिया भर में लगभग 1.3 लाख तिब्बतियंस हैं जो कि इन एग्जाइल रहते हैं। यहाँ पे जो लगभग उसमें से एक लाख तिब्बतियंस हैं वो मैक्सिमम इंडिया में रहते हैं, they are living across India. और जो बचे हुए तीस हजार लोग हैं वो कहीं यूएस में हैं, कहीं ऑस्ट्रेलिया में हैं, Brazil, Canada, Costa Rica, France, Mexico, Mongolia, Germany, UK, Switzerland और कई सारे अन्य देशों में देखने को मिलते हैं। नाउ यहाँ पे सवाल ये आता है कि जो ये अलग-अलग देशों में है ये किस तरीके से वोट करेंगे। देखिए जो लोग तो भारत में लोकेटेड हैं वो लोग तो यहाँ पे तिब्बत का जो इलेक्शन कमीशन है जो कि धर्मशाला में ही है वहां पे जाके वोट करते हैं। लेकिन जो यहाँ पे इसके अलावा लोग हैं वो उनका सिस्टम क्या होता है, Only the Tibetans living outside the subcontinent will elect their MPs based on their current geographic location. यानी कि वो अपनी ज्योग्राफिक लोकेशन जहां पर वो हैं उसी के अनुसार वो वहां पे वोट करते हैं, ठीक है। जो 1.3 लाख तिब्बतियंस हैं इनमें भी कानून वही है कि जो 18 साल से ज्यादा है वो यहाँ पे वोट कर सकता है, ठीक है, और वो यहाँ पे अपना मत दे सकता है। सो नियरली 80,000 तिब्बतियंस ऐसे हैं जो कि तिब्बत के बाहर हैं और इन्होंने अपने आप को रजिस्टर किया है, अपना पंजीकरण करवाया है वोटिंग के लिए, इंक्लूडिंग रफली 56,000 living in India and 24,000 in other countries जिन्होंने यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करवाया है। नाउ यहाँ पे जो इलेक्शंस की बात करें, ये कुल मिला के दो चरणों में होगी। ये चरण इसलिए बनाए जाते हैं because जो पहला चरण होता है जो कि जनवरी में होने वाला है, इसमें कोई भी इंसान किसी भी कैंडिडेट के लिए वोट कर सकता है। कई सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे अपने आप को लिस्ट करते हैं जो कि या तो सिक्योंग के लिए लिस्ट करते हैं या फिर पार्लियामेंट के मेंबर के लिए लिस्ट करते हैं। लेकिन ये पहले राउंड के जो रिजल्ट्स आते हैं, इसके बाद क्या होता है, सेकेंड राउंड के पहले 60% ऑफ द वोट जिन दो लोगों को मिलती है वो यहाँ पे फाइनल कंटेंडर्स माने जाते हैं और उनमें फाइनल यहाँ पे जो है एक तरीके से इलेक्शन होगी, जिसका रिजल्ट आपको आएगा मई में और ये दूसरा राउंड जो है ये कंडक्ट किया जाएगा अप्रैल के महीने में। So this is what happens in the second round, जिसके बाद आपका फाइनल रिजल्ट सामने आता है। आप देख सकते हैं two phased elections for exiled Tibetan government on January 3 and April 11। Now this is the entire thing. देखिए, मैं आपके साथ वीडियो में एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज डिस्कस करना चाहता हूं कि जो तिब्बत के लिए डेमोक्रेसी है, जो तिब्बतियंस के लिए डेमोक्रेसी है, ये असल में इसकी शुरुआत भारत में ही हुई थी। और आपको जान के हैरानी होगी कि तिब्बत के लिए जो डेमोक्रेसी है वो असल में इन एग्जाइल ही शुरू हुई थी, इसके पहले ऐसा नहीं होता था। जो इनके दलाई लामा हैं, इन्होंने डेमोक्रेटाइजेशन को शुरू किया soon after he came to India during the 1959 Tibetan national uprising. So ये कहानी काफी लंबी है इसके पहले की कि किस तरीके से ये एग्जाइल में आते हैं, क्यों आते हैं एंड सो ऑन। आप केवल इतना जान लीजिए कि दलाई लामा 1959 में तिब्बतियन नेशनल अपराइजिंग के बाद इंडिया पहुंच जाते हैं, जहां पे आके इन्होंने इंडियन गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट की कि हम गवर्नमेंट इन एग्जाइल बनाना चाहते हैं। और उस टाइम पे जो हमारे पीएम थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने इस चीज को मान लिया कि ठीक है, आप यहाँ पे अपनी गवर्नमेंट को चला सकते हैं। इसके बाद क्या हुआ, इन्होंने दलाई लामा ने अपने जो फेलो तिब्बतियंस थे इनको ये कहा कि आप अपने प्रतिनिधियों को चुनिए थ्रू यूनिवर्सल अडल्ट सफरेज, यानी कि आप यहाँ पे अपना मत दीजिए और उसके अनुसार आपके प्रतिनिधि यहाँ पे चुने जाएंगे। जिसके चलते पहली बार इलेक्शंस हुई थी for electing the parliamentarians for Tibet in 1960। जैसे ही वो इंडिया आए उन्होंने अगले ही साल यहाँ पे इलेक्शंस करवानी शुरू कर दी थी। नाउ इंपॉर्टेंट टू नोट, अभी तक क्या था कि 1960 के बाद से लेके ऑलमोस्ट 1990 तक भी क्या हो रहा था कि जो एग्जीक्यूटिव बॉडी थी ना, जिसको हमने कशग कहा है, जो यहाँ पे इनका मंत्रिमंडल था, इसको दलाई लामा असल में खुद ही अपॉइंट कर रहे थे, यानी कि खुद ही उनको सिलेक्ट करते थे, खुद ही उनको अपॉइंट करते थे। इसमें लोगों का कोई रोल नहीं था। पार्लियामेंट में लोगों का रोल था, लेकिन जो एग्जीक्यूटिव बॉडी थी इसमें लोगों का कोई भी रोल नहीं था। 1990 में दलाई लामा ने क्या किया, इन्होंने कहा कि हम कशग का जो ये अपॉइंटमेंट का सिस्टम है इसको यहाँ पे डिसॉल्व कर रहे हैं और एक नया कैबिनेट बनाया जाएगा जिसमें कंप्लीटली जो लोग होंगे they will be freshly elected assembly members. और 2001 में पहली बार ऐसा हुआ, Tibetan electorate for the first time directly elected the chairperson of the cabinet called Kalon Tripa. ठीक है, सो कशग का एक हेड था जिसका नाम था कलॉन ट्रिपा। हमने आपको बताया था कि मंत्रियों का नाम क्या था, कलॉन्स। कलॉन्स का जो हेड यानी कि फर्स्ट अमंग द इक्वल्स, उसको आप कह सकते हैं कलॉन ट्रिपा, जो कि equivalent to the prime minister था। नाउ कलॉन ट्रिपा जो है आगे जाके अपने मेंबर्स खुद अपॉइंट कर सकता था।
इसके बाद क्या होता है, एक बड़ा बदलाव आता है कि दलाई लामा ने यहाँ पे, उसके बावजूद भी दलाई लामा जो है सुप्रीम पॉलिटिकल लीडर थे, लेकिन दलाई लामा को यह लगा कि जब कशक को मैं इलेक्ट नहीं कर रहा हूं, जब मैं उनको अपॉइंट नहीं कर रहा हूं, तो मैं यहाँ पे सुप्रीम पॉलिटिकल लीडर कहलाना भी गलत है। सो 2001 के बाद 2011 में जाके इन्होंने लगभग 370 साल पुरानी प्रैक्टिस को खत्म किया और अपनी पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को यहाँ पे इन्होंने रिलिंक्विश कर दिया। इन्होंने कहा कि अब मैं केवल और केवल तिब्बत का स्पिरिचुअल लीडर हूं, पॉलिटिकल लीडर मैं नहीं हूं। और यहाँ पे इसी के चलते जो केलॉन ट्रिपा यानी कि जो केलॉन्स के हेड थे वो बन गए तिब्बत के highest political office holder among the Tibetans in exile. और आगे जाके 2012 की बात है, जस्ट एक साल के बाद पोजीशन ऑफ केलॉन ट्रिपा को रीनेम कर दिया गया सिक्योंग, यानी कि वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बल्कि प्रेसिडेंट कहलाए जाएंगे। ठीक है, so this is how the process of democratization किस तरीके से स्टार्ट हुआ, किस तरीके से दलाई लामा ने अपनी पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटीज और पावर्स को रिलिंक्विश किया, एंड तिब्बत इन एग्जाइल जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से भारत के अंदर एक डेमोक्रेटिक पार्लियामेंट को चला रही है, जो कि मैं मानता हूं बहुत ही गौरव की बात है। ऑब्वियसली अभी तिब्बत के लिए फाइट काफ़ी लंबी है, जिस तरीके से इनके जो इश्यूज हैं वो इनको अभी करना होगा, लेकिन वी जस्ट होप कि ये इलेक्शंस पीसफुली हो जाएं। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूं। Thank you for listening, stay tuned and stay.